बांगलादेस और टीम इंड्या के बीच में हुआ पहला टेस्ट मैस तो टीम इंड्या ने आसने से अपने नाम कर लिया है। लेकिन अब दूसरे टेस्ट मैच में टीम इंडिया के लिए एक सबसे बड़ा खत्रा सामने आ रहा है। और आप सभी के जानकारे के लिए आपको बता दूँ कि इस खत्रे के बाद में टीम इंडिया के फाइनल में जाना की उमीदों को बहुत बड़ा जटका लगने वाला है। सबसे पहले इस खत्रे के बाद करें तो टीम इंडिया और बांगलदेश के दूसरे टेस्ट मैच के दोरान बारिस होने की बहुत ही ज़्यादा आसंका बता ही जा रही है। और अगर दूशे टेस्ट मैच के दोरान बारिस होती है, तो इसे Team India World Test Championship के final छे बाहर होने की और दिख रही है। अगर यह मुकबला बारिश के चलते डरो होता है तो उसके बाग में टीम मिंड़े की क्या स्थिति होने वाली है उसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं तो आप भी इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और साथ ही अगर वीडियो अच्छा लगे तो वी चंदर अश्विन, रविंदर जड़ेजा और साथी रिसर पंत की बहुती बड़ी गुमेकार रही है लेकिन अब आगे आने वाला दूर्षर टेस्ट मैच टेम इंड़े के लिए खत्रा बन रहा है इंडिया और बांगलादेस का दूर्षर टेस्ट मैच कानपूर के मैदा का बताई जा रही है और जैसा कि सभी को पता है कि इंडिया और बांगलादेस का भी दूर्षर टेस्ट मैच 27 सितंबर से शुरू होने वाला है इसके साथ-साथ मौसम विबाग के अनुसार 28 और गुन्टी सितंबर को भी कानपूर में 66-70% बारिस की आसंका बनी हुई है अ इन दिन तक बारिस होती है तो उसके चलते 2 दिन का टेस्ट मैच खेला जाएगा और यह त्सके बाद ड्रो की ओर दिख जाए लेकिन यह त्सक्थ मैच ड्रो होने के चलते टीम इंडिया को बहुत बड़ा जटका लग सकता है इसकी वजह के बादे बात करें तो टीम इंड इंडिया का जीत पर्षेंट 18.17% हो जाएगा यानि कि टीम इंडिया के जीत की पर्षेंट कम हो जाएगे क्योंकि वर्ल्ड टेस्ट चेंपियंशिप में टीमों को फाइनल में जगे जीत पर्षेंट के आदार पर दी जाती है वहीं अगर इस मुकाबले में बारिस नहीं होत है और टीम इंडिया या मुकाबला जीत तकी लड़े की 42 परसेंट से सीधी 44 हो जाएगे और एक तरफ अगर देखा जाए तो पारिश नहीं होती है तो इस मुकाबले में टीम इंडिया के जीतने की ज़्यादा संभाव नहीं नज़र आती है तीम इंडिया को विल्टेस्ट चेंप्यनिंश्प के फाइनल में जाने के लिए आगे आने वाले 9 मुकाबलों में से पांच मुकाबलों में जीट जरूरी है अगर तीम इंडिया पांगलदे से साथ होने वाला दूसरा टेस्ट मेंच जीट लिती है तो टीम इंडे के लिए आगे आने वाले 8 मैचों में से 24 मैच जीतने होगे लेकिन अगर टीम इंडे ये मैच रो होता है या फिर पारिशी चलते रद होता है तो टीम इंडे को बड़ा दटका लगने वाला है क्योंकि उसके बाद टीम इंडे को आगे आने वाले आच मुकाबलों में से पांच मुकाबलों में जीत चाहिएगी और आगे आने वाले मुकाबल के बात करें तो टीम इंडे को इसके बाद में पांच टेस्ट मैचोक स्रीज और साथ ही तीन टेस्ट मैचोक स्रीज नुजिलेंड साथ खेलनी हैं और उन दोनों टीमों से जीतना टीम इंडे के लिए गड़ी चुनोती होगी क्योंकि ओस्टिलिया और नुजिलेंड दोनों टीमों में बहुत ही खतना खिलाड़ी हैं जो कि टीम इंडे के सामने जीतने के लिए चुनोती पेस्ट कर सकते हैं तो अगर टीम इंडे के लिए इंडिया और बंगदेश के दूसरे टेस्ट मैस में बरसात होती है तो यह टीम इंडे की फाइनल में जाने की उमीदों को एक जटकाल दे सकती है तो अब आज के इस वीडियो में सितना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है और आप आगे भी ऐसी वीडियो देखना साथते हैं तो अभी इस चैनल को सस्क्राइब कर लें और साथ ही वीडियो को भी एक लाइक जुरूर कर दें